सुप्रभात प्यारे बच्चों, कल हमने हिंदी में पाठ नौ के श्रुतलेख शब्द और वाक्य बनाओ लिखे थे। आज हम हिंदी में भाग अ में ही पाठ नौ के प्रश्न उत्तर लिखेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर दिनांक लिखेंगे, दिन लिखेंगे और पहली लाइन में आप पाठ का नंबर और नाम लिखेंगे। एक लाइन छोड़कर आप लिखेंगे प्रश्न उत्तर और यहाँ से आप प्रश्न उत्तर लिखना शुरू करेंगे। मैं आपको सभी प्रश्न उत्तर एक बार पढ़कर समझाऊंगी। हर प्रश्न के बाद प्रश्नवाचक चिन्ह लगाएंगे और हर उत्तर के बाद हम लगाएंगे पूर्ण विराम, इस तरह से। चलिए प्रश्न उत्तर को पढ़ना शुरू करते हैं। मेरे पीछे पीछे बोलकर दोहराएंगे सभी बच्चे। प्रश्न नंबर एक, रमेश और रेखा किसके घर गए? उत्तर, रमेश और रेखा नाना जी के घर गए। प्रश्न नंबर दो, रेलगाड़ी क्या देखने के बाद चल पड़ी? प्रश्नवाचक चिन्ह। रेलगाड़ी हरी लालटेन देखने के बाद चल पड़ी। अगला प्रश्न है, नाना जी की हवेली कैसी थी? उत्तर, नाना जी की हवेली बहुत बड़ी थी। प्रश्न नंबर चार, सब मेले से क्या लेकर वापस आए? प्रश्न, प्रश्नवाचक चिन्ह। उत्तर, सब मेले से केले सेब लेकर वापस आए। ध्यान रहे कि हर प्रश्न का उत्तर आप पूर्ण पंक्ति में ही लिखेंगे, छोटा आंसर नहीं लिखेंगे, हम पूरी लाइन में आंसर लिखेंगे। नीचे आप नाम लिखना ना भूलें। तो आज के लिए हैं आपके पाठ नंबर नौ के प्रश्न उत्तर। धन्यवाद।